Hindi Sahitya quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे हिंदी उपन्यासों से संबंधित पार्ट-4, जिसमें हम देखेंगे प्रेमचंद युगीन उपन्यास और उनके उपन्यासकार। ठीक है, ध्यान देंगे दोस्तों। हमारे अगले उपन्यासकार हैं विशंभरनाथ शर्मा कौशिक। विशंभरनाथ शर्मा कौशिक जी, ठीक है, ध्यान से सुनना इनको। ठीक, इनका उपन्यास है माँ। क्या है? माँ। कब आया? 1929 ईस्वी में आया हुआ विशंभरनाथ शर्मा जी का उपन्यास है माँ। ठीक है, इसमें माँ की महिमा एवं आदर्श का प्रतिपादन किया गया है। ठीक है, ध्यान रखेंगे, माँ उपन्यास में माँ की महिमा एवं आदर्श का प्रतिपादन किया गया है और यह उपन्यास 1929 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। ठीक है, और 1929 में ही रामचंद्र शुक्ल जी का हिंदी साहित्य का इतिहास भी आया था, ये बात भी ध्यान रखें। कौशिक जी का अगला उपन्यास है दोस्तों भिखारिणी। कौन सा? भिखारिणी। ध्यान से सुने, कब आया? ये उपन्यास भी 1929 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। ठीक है, और इसके अंतर्गत अंतरजातीय विवाह समस्या व प्रेम की त्रासदी का चित्रण किया गया है। ठीक, तो भिखारिणी उपन्यास 1929 ईस्वी में आया हुआ विशंभरनाथ शर्मा कौशिक जी का उपन्यास है। इसमें इन्होंने अंतरजातीय विवाह समस्या व प्रेम की त्रासदी का चित्रण किया है। ठीक, इनका अगला उपन्यास है दोस्तों संघर्ष। संघर्ष कब आया? 1945 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है संघर्ष। ठीक है, जिसके अंतर्गत कौशिक जी ने आर्थिक विषमता के कारण, आर्थिक विषमता के कारण प्रेम की निष्फलता का चित्रण किया है। आर्थिक विषमता के कारण प्रेम की निष्फलता का चित्रण किया है। एक बार फिर से सुन लें इनके सभी उपन्यासों को। तो दोस्तों, विशंभरनाथ शर्मा कौशिक जी के उपन्यास हैं माँ, जो कि 1929 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है, जिसमें इन्होंने माँ की महिमा एवं आदर्श का प्रतिपादन किया है। और इनका दूसरा उपन्यास है भिखारिणी, इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, ये 1929 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। ठीक है, और इसके अंतर्गत इन्होंने अंतरजातीय विवाह समस्या व प्रेम की त्रासदी का चित्रण किया है। ठीक है, तीसरा उपन्यास है इनका संघर्ष, जो कि 1945 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है विशंभरनाथ शर्मा कौशिक जी का। इसमें इन्होंने आर्थिक विषमता के कारण प्रेम की निष्फलता का चित्रण किया है। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे सभी उपन्यासों को।
अगले अपने उपन्यासकार हैं दोस्तों शिव पूजन सहाय। ध्यान रखें, शिव पूजन सहाय जी का उपन्यास है देहाती दुनिया। कौन सा? देहाती दुनिया। कब आया ये? तो दोस्तों 1926 ईस्वी में आया हुआ शिव पूजन सहाय जी का उपन्यास है देहाती दुनिया। ठीक है, ध्यान रखेंगे। और यह एक आंचलिक उपन्यास माना है। आंचलिक उपन्यास माना है किसने? डॉक्टर गोपाल राय ने। ठीक है, आंचलिक उपन्यास माना है डॉक्टर गोपाल राय ने। किसका उपन्यास है देहाती दुनिया? तो शिव पूजन सहाय जी का उपन्यास है। ठीक है, 1926 ईस्वी में आया हुआ है, ध्यान रखें। अगले उपन्यासकार हैं दोस्तों चंडी प्रसाद हृदयेश। चंडी प्रसाद हृदयेश, ठीक है, तो ध्यान रखें कहीं कहीं हृदयेश भी नाम मिलता है। ठीक, तो इनका पूरा नाम है चंडी प्रसाद हृदयेश। ठीक, ध्यान दें। और ये कैसे उपन्यासकार हैं? इन्होंने अपने उपन्यासों में भावपूर्ण आदर्शवादी शैली का प्रयोग किया है। ठीक, चंडी प्रसाद हृदयेश ने अपने उपन्यासों में भावपूर्ण शब्द पर ध्यान दें, भावपूर्ण आदर्शवादी शैली का प्रयोग किया है। इनका उपन्यास है दोस्तों मनोरमा। क्या? मनोरमा। कब आया ये? 1924 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है मनोरमा, चंडी प्रसाद हृदयेश जी का उपन्यास है। फिर है मंगल प्रभात। मंगल प्रभात ये कब आया? 1926 ईस्वी में। 1926 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। ठीक है, मंगल प्रभात। तो चंडी प्रसाद हृदयेश के दो उपन्यास हैं, एक मनोरमा जो कि 1924 में आया, फिर है दूसरा मंगल प्रभात जो कि 1926 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। और चंडी प्रसाद हृदयेश ने भावपूर्ण आदर्शवादी शैली का प्रयोग अपने उपन्यासों में किया है। ठीक है, ध्यान रखें। अगले उपन्यासकार हैं दोस्तों, ध्यान दें, पांडे बेचैन शर्मा उग्र। पांडे बेचैन शर्मा उग्र, ठीक है, इन्होंने सर्वप्रथम, ध्यान से सुनेंगे, इंपॉर्टेंट बातें हैं, इन्होंने सर्वप्रथम हिंदी में, हिंदी उपन्यासों में पत्रात्मक प्रविधि का प्रवर्तन किया। ठीक है, तो आपसे पूछा जा सकता है कि सर्वप्रथम हिंदी उपन्यासों में पत्रात्मक प्रविधि का प्रवर्तन करने वाले उपन्यासकार कौन हैं? तो आप बताएंगे पांडे बेचैन शर्मा उग्र। ठीक है, और हिंदी में, हिंदी में प्रकृतिवादी उपन्यासों के जनक भी माने जाते हैं। ध्यान से सुने, हिंदी की बात होगी तो हिंदी में प्रकृतिवादी उपन्यासों के जनक माने जाते हैं पांडे बेचैन शर्मा उग्र। ठीक है, वहीं पर अगर हम बात करें, ठीक है, प्रकृतिवादी उपन्यासों के जनक की, तो इनसे पहले कौन माने गए हैं? जोला। ठीक है, जोला, ये नोट है, ध्यान देंगे। प्रकृतिवादी उपन्यासों के जनक जोला माने गए हैं मुख्य रूप से। ठीक है, और अगर हिंदी की बात की जाए तो हिंदी में पांडे बेचैन शर्मा उग्र माने गए हैं। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। इनका उपन्यास है दोस्तों, गौर करें, दिल्ली का दलाल। क्या? दिल्ली का दलाल, जो कि 1927 ईस्वी में आया हुआ पांडे बेचैन शर्मा उग्र जी का उपन्यास है। इस उपन्यास के अंतर्गत इन्होंने युवतियों का क्रय विक्रय करने वाली संस्थाओं का पर्दाफाश किया है। ठीक है, युवतियों का क्रय विक्रय करने वाली संस्थाओं का पर्दाफाश किया है। किस उपन्यास में? दिल्ली का दलाल उपन्यास में। किसने किया? पांडे बेचैन शर्मा उग्र ने। ठीक है, ध्यान रखेंगे। और कब आया? 1927 ईस्वी में आया हुआ इनका उपन्यास है। इनका अगला उपन्यास है दोस्तों चॉकलेट। कौन सा? चॉकलेट। ठीक है, ये कब आया? तो ये आया 1927 ईस्वी में। चॉकलेट उपन्यास आया 1927 ईस्वी में, ध्यान रखेंगे। तो हमने इसमें पढ़ा कि पांडे बेचैन शर्मा उग्र सर्वप्रथम सर्वप्रथम हिंदी उपन्यासों में पत्रात्मक प्रविधि का प्रवर्तन करने वाले उपन्यासकार हैं और हिंदी में प्रकृतिवादी उपन्यासों के जनक भी इन्हें कहा जाता है। ठीक है, वहीं ध्यान दें, नोट है, प्रकृतिवादी उपन्यासों के जनक मुख्य रूप से वैसे जोला हैं। ठीक है, अगर हिंदी की बात होगी तो पांडे बेचैन शर्मा उग्र हैं। ठीक, दिल्ली का दलाल, इनका एक उपन्यास है दिल्ली का दलाल, जो कि 1927 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है, जिसके अंतर्गत इन्होंने युवतियों के क्रय विक्रय करने वाली संस्थाओं का पर्दाफाश किया है। ठीक, इनका अन्य उपन्यास है चॉकलेट, जो कि 1927 ईस्वी सेम ईयर आया हुआ उपन्यास है। इनके अन्य उपन्यास देखते हैं तो गौर करें दोस्तों, पांडे बेचैन शर्मा उग्र जी का अन्य उपन्यास है क्या? चंद हसीनों के खतूत। चंद हसीनों के खतूत बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट उपन्यास है चंद हसीनों के खतूत। इसके दो समय मिले हैं, एक सन 1924 ईस्वी और एक 1927 ईस्वी। आप प्रायोरिटी देंगे 1924 ईस्वी को, यह समय सबसे ज्यादा मिला है। ठीक, और यह पत्रात्मक प्रविधि में लिखा हुआ पहला उपन्यास है। ठीक है, चंद हसीनों के खतूत उपन्यास, ठीक है, पत्रात्मक प्रविधि का पहला उपन्यास है दोस्तों। ठीक है, ध्यान रखेंगे। और इसके अंतर्गत हिंदू मुस्लिम प्रेम विवाह का चित्रण किया गया है। हिंदू मुस्लिम प्रेम विवाह का चित्रण किया गया है, इस दृष्टि से यह बहुत ही इंपॉर्टेंट उपन्यास है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। इसके अलावा इनका अन्य उपन्यास है बुधुआ की बेटी। बुधुआ की बेटी ये कब आया? 1928 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है बुधुआ की बेटी, 1928 ईस्वी, ठीक है। फिर है इनका अगला उपन्यास शराबी। शराबी उपन्यास जिसके दो समय मिले हैं, एक मिला है 1930 ईस्वी, एक मिला है 1931 ईस्वी। दोनों समय ध्यान में रखेंगे, प्रायोरिटी देंगे 1930 ईस्वी को, यह समय सबसे ज्यादा मिला है। तो शराबी उपन्यास किसका है? ये है पांडे बेचैन शर्मा उग्र जी का उपन्यास। ध्यान रखेंगे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं। इनका अगला उपन्यास है दोस्तों सरकार तुम्हारी आंखों में। सरकार तुम्हारी आंखों में ये कब आया? 1937 ईस्वी में। 1937 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है सरकार तुम्हारी आंखों में, ठीक है। तो देखते हैं एक बार फिर से इनके सभी उपन्यासों को गौर करेंगे दोस्तों। चंद हसीनों के खतूत, चंद हसीनों के खतूत 1924 ईस्वी या 1927 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है, ठीक है। आप 1924 ईस्वी मान करके चलें। यह पत्रात्मक प्रविधि में लिखा हुआ पहला उपन्यास है। किसका उपन्यास है ये? पांडे बेचैन शर्मा उग्र जी का उपन्यास है चंद हसीनों के खतूत, ठीक। और यह हिंदू मुस्लिम प्रेम विवाह पर आधारित उपन्यास है। हिंदू मुस्लिम प्रेम विवाह पर आधारित उपन्यास है। फिर है इनका उपन्यास बुधुआ की बेटी। बुधुआ की बेटी आया 1928 ईस्वी में, 1928 ईस्वी याद रखें। फिर है इनका अगला उपन्यास शराबी, ये आया 1930 ईस्वी में या फिर 1931 ईस्वी में। प्रायोरिटी देंगे 1930 ईस्वी को, ठीक है। तो शराबी उपन्यास किसका है? पांडे बेचैन शर्मा उग्र जी का उपन्यास है। फिर है इनका अगला उपन्यास सरकार तुम्हारी आंखों में, इंपॉर्टेंट है, सरकार तुम्हारी आंखों में, ये कब आया? 1937 ईस्वी में आया हुआ पांडे बेचैन शर्मा उग्र जी का उपन्यास है सरकार तुम्हारी आंखों में। देखते हैं इनके अन्य उपन्यास, गौर करेंगे दोस्तों। इनका अगला उपन्यास है जीजाजी। जीजाजी उपन्यास जो कि 1937 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। जीजाजी किसका है? पांडे बेचैन शर्मा उग्र जी का उपन्यास है। अगला उपन्यास है मनुष्यानंद। मनुष्यानंद कब आया? 1935 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है मनुष्यानंद। फिर है अगला उपन्यास घंटा। घंटा जो उपन्यास जो कि 1935 ईस्वी 45 ईस्वी 1945 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है घंटा। फिर है दोस्तों फागुन के चार दिन, ध्यान से सुनेंगे, फागुन के चार दिन, ठीक है, फागुन कौन सा होता है ये महीना? फैब का महीना, ठीक है। तो फागुन के चार दिन, ये उपन्यास इंपॉर्टेंट है, 1960 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है पांडे बेचन शर्मा उग्र जी का। अगला उपन्यास है जूहू। कौन सा? जूहू। ये भी इंपॉर्टेंट है, जूहू। कब आया? 1963 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है, ठीक है। तो इनके उपन्यास हैं कौन कौन से? जीजाजी जो कि 1937 ईस्वी में, फिर है मनुष्यानंद 1935 ईस्वी में, फिर है घंटा 1945 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है, फिर है फागुन के दिन चार 1960 ईस्वी में, फिर है जूहू जो कि 1963 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। अब यहाँ पर एक नोट है, उसे ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। गौर करें दोस्तों नोट पर। विशाल भारत पत्रिका, ध्यान से सुने, विशाल भारत पत्रिका के संपादक बनारसी दास चतुर्वेदी। तो यहाँ पर एक प्रश्न ये भी है कि विशाल भारत पत्रिका के संपादक कौन थे? तो आप बताएंगे बनारसी दास चतुर्वेदी जी। इन्होंने पांडे बेचन शर्मा उग्र, ध्यान से सुने, इन्होंने पांडे बेचन शर्मा उग्र के उपन्यासों को घासलेटी साहित्य कहा है। घासलेटी साहित्य कहा है दोस्तों, किसने? बनारसी दास चतुर्वेदी जी ने। किसके उपन्यासों को? पांडे बेचन शर्मा उग्र जी के उपन्यासों को। यहां से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है घासलेटी साहित्य वाला, ठीक है। तो आप ध्यान रखेंगे इस बात को भी, ठीक है। अगले उपन्यासकार हैं दोस्तों ऋषभ चरण जैन। ऋषभ चरण जैन जी के उपन्यास देखते हैं। पहले ये बात देखें कि प्रगत प्रकृतिवादी शैली के उपन्यासकार हैं कौन? ऋषभ चरण जैन। तो इनकी शैली कैसी है उपन्यासों की? प्रकृतिवादी शैली। तो यहां से भी प्रश्न बन सकता है, तो ये बात भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक। अब देखते हैं इनके उपन्यास। गौर करें दोस्तों, ऋषभ चरण जैन जी के उपन्यास हैं। पहला उपन्यास है इनका मास्टर साहब। मास्टर साहब कब आया? 1927 ईस्वी में। 1927 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है ऋषभ चरण जैन जी का, ठीक है। कौन सा? मास्टर साहब, याद रखेंगे दोस्तों। इनका अगला उपन्यास है, ध्यान दे दोस्तों, दिल्ली का व्यभिचार। दिल्ली का व्यभिचार कब आया? 1928 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है दिल्ली का व्यभिचार। किसका है? ऋषभ चरण जैन का। फिर है पैसे का साथ। पैसे का साथ, यह उपन्यास 1928 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है, ठीक है, पैसे का साथ। फिर है बुरके वाली। बुरके वाली, यह उपन्यास भी 1928 ईस्वी में आया हुआ ऋषभ चरण जैन जी का उपन्यास है। तो 1928 में इनके तीन उपन्यास आए ऋषभ चरण जैन जी के। कौन से? ध्यान से सुने, दिल्ली का व्यभिचार, फिर है पैसे का साथ, फिर है बुरके वाली, ठीक है, ध्यान रखेंगे। इसके अलावा अगला उपन्यास है इनका वैश्या पुत्र। वैश्या पुत्र ये कब आया? उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है वैश्या पुत्र। ठीक है, फिर है दोस्तों चांदनी रात। चांदनी रात ये उपन्यास उनतीस, उन्नीस सौ तीस में आया, 1930 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है चांदनी रात। फिर है दोस्तों दुराचार के अड्डे। दुराचार के अड्डे ये कब आया? ये भी 1930 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है दुराचार के अड्डे। फिर है दोस्तों सत्याग्रह। सत्याग्रह ये कब आया? 1930 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है सत्याग्रह। तो दोस्तों यहाँ पर इनके तीन उपन्यास हैं जो कि 1930 ईस्वी में आए। किसके? ऋषभ चरण जैन के। कौन कौन से? चांदनी रात और दुराचार के अड्डे और सत्याग्रह। ठीक है, ध्यान रखेंगे ये तीन उपन्यास। एक बार फिर से सुन लें सारी बातें, फिर से गौर करेंगे दोस्तों। ऋषभ चरण जैन प्रकृतिवादी शैली के उपन्यासकार हैं। ठीक, इनके उपन्यास है मास्टर साहब जो कि 1927 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। फिर है दिल्ली का व्यभिचार जो कि 1928 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। फिर है पैसे का साथ 1928 ईस्वी में। फिर है बुरके वाली 1928 ईस्वी में। फिर है वैश्या पुत्र उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। फिर है चांदनी रात 1930 ईस्वी में। फिर है दुराचार के अड्डे 1930 ईस्वी में। फिर है सत्याग्रह, यह भी 1930 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। देखते हैं ऋषभ चरण जैन जी के अन्य उपन्यास। गौर करेंगे दोस्तों, ध्यान दें। इनका अन्य उपन्यास है ऋषभ चरण जैन जी का गदर। गदर आया 1931 ईस्वी में। कब? 1931 ईस्वी में। ये वह समय है जब आजादी हमें नहीं मिली थी, संघर्ष चल रहा था। ठीक, फिर है इनका उपन्यास भाग्य, कब आया? 1931 ईस्वी में। फिर आया इनका उपन्यास भाई, कब आया भाई? फिर 1931 ईस्वी में। इनके तीन उपन्यास 1931 ईस्वी में आए। कौन कौन से? गदर, भाग्य, भाई। ठीक है, ध्यान रखें। अगला उपन्यास है इनका रहस्यमयी। रहस्यमयी इंपॉर्टेंट है। कब आया? 1933 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है रहस्यमयी। फिर है इनका अगला उपन्यास मधुकरी, यह भी 1933 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है मधुकरी। ठीक है, ध्यान रखेंगे। इनके दो उपन्यास रहस्यमयी और मधुकरी उपन्यास 1933 ईस्वी में आए हुए उपन्यास हैं। किसके? ऋषभ चरण जैन के।
इनका अगला उपन्यास है दोस्तों चंपाकली। चंपाकली ये कब आया? 1935 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है चंपाकली। फिर है दोस्तों दिल्ली का कलंक, इंपॉर्टेंट है दिल्ली का कलंक, ये कब आया? 1936 ईस्वी में। 1936 में आया दिल्ली कलंक, दिल्ली का कलंक उपन्यास। ठीक, फिर है दोस्तों मंदिर दीप। मंदिर दीप ये कब आया? ये भी आया 1936 ईस्वी में। तो इनके दो उपन्यास दिल्ली का कलंक और मंदिर दीप, ये दोनों उपन्यास 1936 ईस्वी में आए। किसके? ऋषभ चरण जैन के। ठीक, अगला उपन्यास है दोस्तों मैं खाना। कौन सा? मैं खाना। ये कब आया? 1938 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है मैं खाना, ध्यान रखेंगे। अगला उपन्यास है हिज हाइनेस। हिज हाइनेस ये भी 1938 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है ऋषभ चरण जैन जी का। तो इनके दो उपन्यास मैं खाना और हिज हाइनेस दोनों ही 1938 ईस्वी में आए हुए उपन्यास हैं। फिर है इनका अगला उपन्यास तीन इक्के। तीन इक्के, ठीक है, ये कब आया? 1940 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है तीन इक्के। ठीक है, ध्यान रखेंगे ये सभी उपन्यास किसके हैं? ऋषभ चरण जैन के। एक बार फिर से सुनेंगे इनको, गौर करेंगे दोस्तों। ऋषभ चरण जैन जी का उपन्यास है गदर, 1931 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। फिर भाग्य, ये भी 1931 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है भाग्य। फिर है भाई, भाई उपन्यास भी 1931 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। फिर है रहस्यमयी 1933 ईस्वी में। फिर है मधुकरी 1933 ईस्वी में। दोनों ही यानी तैंतीस, उन्नीस सौ तैंतीस में आए हैं। कौन कौन से? रहस्यमयी और मधुकरी। फिर है चंपाकली, चंपाकली कब आया उपन्यास? 1935 ईस्वी में। फिर है दिल्ली का कलंक, फिर है मंदिर दीप, ये दोनों उपन्यास कब आए? 1936 ईस्वी में, ध्यान रखें। फिर है मैं खाना और हिज हाइनेस, इनके ये दोनों उपन्यास मैं खाना और हिज हाइनेस दोनों ही आए 1938 ईस्वी में। फिर है दोस्तों तीन इक्के, तीन इक्के उपन्यास इनका आया 1940 ईस्वी में। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं ऋषभ चरण जैन के उपन्यासों के संबंध में, ध्यान रखेंगे। अगले उपन्यासकार हैं दोस्तों, ध्यान दें, जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद, ठीक है, छायावाद युग के एक स्तंभ ये भी माने गए हैं, ठीक, ध्यान रखें। इनका उपन्यास है दोस्तों कंकाल। कौन सा? कंकाल। कब आया? उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में ही रामचंद्र शुक्ल जी का इतिहास आया था, हिंदी साहित्य का इतिहास, ध्यान रखें। तो इनका उपन्यास है कंकाल, ठीक है।
जिसके अंतर्गत जयशंकर प्रसाद ने तत्कालीन समाज का यथार्थ नग्न चित्रण किया है। किसमें? कंकाल में। तत्कालीन समाज का यथार्थ नग्न चित्रण, ध्यान रखेंगे। फिर है इनका अगला उपन्यास तितली। तितली कब आया? तो दोस्तों 1934 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है तितली। इसके अंतर्गत जयशंकर प्रसाद ने पूंजीपतियों द्वारा पूंजीपतियों द्वारा निम्न वर्ग के निम्न वर्ग का शोषण निम्न वर्ग के शोषण का चित्रण किया है। किसमें? तितली उपन्यास में। ठीक है, तितली उपन्यास 1934 में आया हुआ जयशंकर प्रसाद जी का उपन्यास है, जिसमें इन्होंने पूंजीपतियों द्वारा निम्न वर्ग के शोषण का चित्रण किया है। फिर है इनका अगला उपन्यास ईरावती। कौन सा? ईरावती। कब आया दोस्तों? 1936 ईस्वी में। 1936 ईस्वी में आया हुआ जयशंकर प्रसाद जी का उपन्यास है ईरावती, जो कि एक अपूर्ण ऐतिहासिक उपन्यास है। कैसा उपन्यास? अपूर्ण ऐतिहासिक उपन्यास है। इंपॉर्टेंट बातें ध्यान रखेंगे। तो पूछा जा सकता है कि जयशंकर प्रसाद जी का अधूरा उपन्यास कौन सा है, तो आप बताएंगे कि अधूरा ऐतिहासिक उपन्यास है ईरावती। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि प्रेमचंद जी का अधूरा उपन्यास कौन सा है, तो आप बताएंगे मंगलसूत्र। ठीक है, ये कुछ बातें हैं आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी। ठीक है, यहाँ एक नोट है, ध्यान दे दोस्तों। कुछ आलोचकों ने कुछ आलोचकों ने हिंदी में प्रकृतिवादी या यथार्थवादी उपन्यास का जनक किसको माना है? जयशंकर प्रसाद को। ठीक है, तो कुछ आलोचक ऐसे भी रहे हैं जिन्होंने हिंदी में प्रकृतिवादी या यथार्थवादी उपन्यास का जनक जयशंकर प्रसाद को भी माना है। तो ये बातें हैं कुछ इंपॉर्टेंट जयशंकर प्रसाद के संबंध में, ध्यान रखेंगे। अगले उपन्यासकार हैं दोस्तों, ध्यान दें, आचार्य चतुरसेन शास्त्री। आचार्य चतुरसेन शास्त्री, ठीक है, कैसे उपन्यासकार हैं ये? प्रकृतिवादी उपन्यासकार हैं। प्रकृतिवादी उपन्यासकार हैं आचार्य चतुरसेन शास्त्री। इनके उपन्यास हैं, देखते हैं, हृदय की परख। हृदय की परख उपन्यास जो कि 1918 ईस्वी में आया हुआ आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी का उपन्यास है, हृदय की परख। इसमें इन्होंने विवाह पूर्व विवाह पूर्व प्रेम एवं अवैध संतान की समस्या का चित्रण किया है। ठीक है, विवाह पूर्व प्रेम एवं अवैध संतान की समस्या का चित्रण किया है किसने? आचार्य चतुरसेन शास्त्री ने। किसमें? हृदय की परख उपन्यास में। कब आया? 1918 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। इसके बाद है व्यभिचार। अगला उपन्यास है व्यभिचार, ठीक है, ये कब आया? उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में आया हुआ इनका उपन्यास है व्यभिचार। फिर है इनका अगला उपन्यास हृदय की प्यास। हृदय की प्यास ये कब आया? 1931 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है हृदय की प्यास। इसमें इन्होंने, किसने? आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी ने, ठीक है, ध्यान से समझें, हृदय की प्यास, ठीक है, इसका वर्णन नहीं है अभी, सिर्फ इसको ऐसे ही समझें कि हृदय की प्यास किसका उपन्यास है, तो आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी का उपन्यास है जो कि 1931 ईस्वी में आया। ठीक, अगला उपन्यास है इनका अमर अभिलाषा। अमर अभिलाषा कब आया? 1933 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है अमर अभिलाषा। इस उपन्यास के अंतर्गत आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी ने विधवाओं पर विधवाओं पर होने वाले अत्याचार का चित्रण किया है। विधवाओं पर होने वाले अत्याचार का चित्रण किया है अपने उपन्यास अमर अभिलाषा में। किसने? आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी ने। कब आया? 1933 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। इसके बाद इनका अगला उपन्यास है दोस्तों आत्मदाह। कौन सा? आत्मदाह। कब आया? उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है आत्मदाह। इसमें आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी ने आजादी के लिए आजादी के लिए आंदोलन एवं देश प्रेम का चित्रण किया है। आत्मदाह उपन्यास में शास्त्री जी ने आजादी के लिए आंदोलन एवं देश प्रेम का चित्रण किया है। कब आया? उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। इनका अगला उपन्यास है दोस्तों दोस्तों वैशाली की नगरवधू। वैशाली की नगरवधू, ठीक है, ये कब आया उपन्यास? 1948 ईस्वी में। 1948 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी का वैशाली की नगरवधू। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक बार फिर से सुनेंगे आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी के उपन्यासों के बारे में। पहली बात की ये प्रकृतिवादी उपन्यासकार हैं। इनका उपन्यास है हृदय की परख, जो कि 1918 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है, जिसमें इन्होंने विवाह पूर्व प्रेम एवं अवैध संतान की समस्या का चित्रण किया है। फिर है इनका अगला उपन्यास व्यभिचार, जो कि उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। इसमें इन्होंने प्रेम के अमर्यादित एवं अश्लील रूप का अंकन किया है। प्रेम के अमर्यादित एवं अश्लील रूप का अंकन किया है अपने उपन्यास व्यभिचार में। किसने? आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी ने। कब आया? उन्नीस ईस्वी में। फिर है इनका उपन्यास हृदय की प्यास, ये कब आया? 1931 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है हृदय की प्यास। फिर है इनका अगला उपन्यास अमर अभिलाषा। अमर अभिलाषा तो ये कब आया? 1933 ईस्वी में। इसमें इन्होंने विधवाओं पर होने वाले अत्याचार का चित्रण किया है। अमर अभिलाषा में विधवाओं पर होने वाले अत्याचार का चित्रण किया है किसने? आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी ने। ठीक, फिर है इनका उपन्यास आत्मदाह, कब आया? 1937 ईस्वी में आत्मदाह, जिसके अंतर्गत इन्होंने आजादी के लिए आंदोलन एवं देश प्रेम का चित्रण किया है। फिर है इनका उपन्यास वैशाली की नगरवधु, इंपॉर्टेंट है बहुत, 1948 ईस्वी में आया हुआ इनका उपन्यास है वैशाली की नगरवधु। देखते हैं इनके अन्य उपन्यास। इनका अन्य उपन्यास है किसका? आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी का। कौन सा? मंदिर की नर्तकी। मंदिर की नर्तकी 1951 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है मंदिर की नर्तकी। फिर है अपराजिता, इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, अपराजिता उपन्यास आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी का उपन्यास है, उन्नीस सौ बावन ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। ठीक है, दो बार लिख दिया गया है यहाँ पे, तो ध्यान रखेंगे। फिर है दोस्तों सोमनाथ। सोमनाथ उपन्यास है जो कि 1955 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है सोमनाथ। फिर है वयम रक्षामः, बहुत ही इंपॉर्टेंट उपन्यास है वयम रक्षामः, किसका है? आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी का। कब आया? 1955 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। फिर है दोस्तों सोना और खून। सोना और खून उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। फिर है सह्याद्री की चट्टाने, बहुत ही इंपॉर्टेंट, सह्याद्री की चट्टाने कब आया? उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है सह्याद्री की चट्टाने। फिर है दोस्तों बिना चिराग का शहर। बिना चिराग का शहर यह उपन्यास कब आया? 1960 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी का उपन्यास बिना चिराग का शहर। फिर है दोस्तों धर्मयुग। धर्मयुग इंपॉर्टेंट है ये भी, धर्मयुग उपन्यास किसका है? आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी का। फिर है दोस्तों नरमेध। नरमेध, ठीक है। फिर है आत्मदाह, जिसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। एक बार फिर से सुनेंगे सभी उपन्यासों को। तो दोस्तों आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी के उपन्यास हैं मंदिर की नर्तकी, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में आया उपन्यास है। फिर है अपराजिता, जो कि उन्नीस सौ बावन ईस्वी में आया उपन्यास है। फिर है सोमनाथ और फिर है वयम रक्षामः, ये दोनों ही 1955 ईस्वी में आए हुए इनके उपन्यास हैं। फिर है सोना और खून उन्नीस ईस्वी में आया हुआ इनका उपन्यास है, आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी का। फिर है सहयाद्री की चट्टाने, सहयाद्री की चट्टाने उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। फिर है बिना चिराग का शहर, बिना चिराग का शहर कब आया? 1960 ईस्वी में। फिर है धर्मयुग, फिर है नरमेध, फिर है आत्मदाह, जिसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे ये सभी उपन्यास हैं किसके? आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी के, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो दोस्तों हमारा आज का ये वीडियो यही समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।